Hi everyone, word of the day के आज के इस सेशन में हम पढ़ेंगे वर्ड सरफीट को। ये इस सीरीज का सेशन नंबर 48 है, सरफीट। आइए इसके बारे में डिटेल में जानते हैं। पहली बात, सरफीट एक नाउन है। पार्ट ऑफ स्पीच से ये क्या है? It's a noun. Meaning क्या है? An amount और number that is too large, यानी कि कोई मात्रा या फिर संख्या जो बहुत ज्यादा है, जिसको आप ना बहुलता या अधिकता कह सकते हैं, जिसे आप सरल शब्दों में एक्सेस कह सकते हैं, उसे ही हम क्या बोलते हैं? सरफीट। जब बहुत ज्यादा हो किसी भी चीज की संख्या अथवा मात्रा तो वो सरफीट है। समझेंगे कैसे? दिमाग से चलिए सर। एस यू आर एक रूट है सर, रूट है ये एस यू आर, जिसका मतलब ही होता है मच, अ लॉट, ज्यादा। सर इसी से ही सरप्लस बनता है। जब चीजों का सरप्लस होता है तो वो ज्यादा हो जाती हैं। इसी से ही सर सरचार्ज बनता है। चार्ज का मतलब जो आपको कर देना पड़ता है, टैक्स, वो चार्ज है। चार्ज से ज्यादा भी अगर चार्ज लिया जा रहा है तो जो अलग से या एक्स्ट्रा में चार्ज लिया जा रहा है तो वो सरचार्ज है। यहां से आपको समझना चाहिए कि सर से चीजें बढ़ेंगी, तो जब सरफीट में जो सर है इससे चीजें बढ़ेंगी तो बढ़ने पर वो बहुलता में ही तो जाएंगी, कमी में तो नहीं आएंगी ना। तो सरफीट का मतलब है something which is in excess, ज्यादा है, बहुत ज्यादा, too much, surplus, excess, plenitude, abundance, over supply, ये सब। अब एंटोनिम्स जिसका मतलब कमी से है, जो हमें चाहिए उससे भी कम, like shortage, scantiness, lack, want. Want से तो एक बड़ी ही पॉपुलर फ्रेज बनती है, फॉर वांट ऑफ समथिंग। बहुत इंपॉर्टेंट फ्रेज एग्जाम्स में बहुत पूछी जाती है। For want of money she had to discontinue her studies. For want of, uh, money I had to postpone my marriage. तो फॉर वांट ऑफ मनी मतलब कमी, for want of good friends, for want of resources, कमी। नेसेसिटी भी आप जानते ही हैं, आवश्यकता को कहते हैं। Let's have an example. पहला है you must not throw food in surfeit into bins. जब आपके पास भोजन आपकी जरूरत से ज्यादा हो, फूड इन सरफीट जरूरत से ज्यादा हो, तो उसे बिन्स में ना फेंकें। सर बिन्स शॉर्ट फॉर्म है डस्ट बिन्स की। तो जब फूड ज्यादा हो, जितना आपने चाहिए उससे भी ज्यादा हो, तो उसे फेंके ना। Instead you can pass it to some needy people.
दूसरा, you have such a surfeit of dresses, तुम्हारे पास कपड़े इतने ज्यादा हैं, इतने ज्यादा ड्रेसेस हैं, why don't you give away some of them to a needy person? ऐसे में तुम उनमें से कुछ ड्रेसेस को किसी जरूरतमंद को दे क्यों नहीं देते? Since you have a surfeit of dresses, you should give away some of them to a needy person. Surfeit का मतलब क्या देखा आपने? ज्यादा। आई होप ये वीडियो, ये सेशन आपको जरूर समझ में आया होगा। मेरे पढ़ाने का तरीका आपको जरूर प्रभावशाली लग रहा होगा। यूं ही सहयोग देते रहिए, अपने दोस्तों में, अपने फ्रेंड्स में वीडियोस को शेयर करते रहिए। आपका बहुत बहुत आभार। Thank you so much, bye bye, take care. जय भोलेनाथ, जय शिव शंकर।